जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पढ़ जाए तो आवाज उलंद करनी पढ़ती है बोल किलब आजाद हैं तेरे दियूस क्लिक वर मेरे साथ दौसकार बोल किलब आजाद हैं तेरे मैं अभिसार शर्मा देश की ग्रेह मंत्री अमिश्शा कल लोकसभाब एक चर्शा के दौरान उन्होंने विपक्ष को ये कहते हुए पटखनी दी कि किसी भी आतंकवादी हमले में जो पीडित होता है हम उसके मानवाधिकार की बात करें आतंकवादियों के मानवाधिकार की बात नहीं यानि कि सही खेल गए अमिश्शा वो जानते हैं कि आतंकवादियों के मानवाधिकार की बात कोई नहीं करने वाला है मगर उन्होंने देश की जनता को ये बतलाने का प्रयास किया कि देखी हम तो पीडित के साथ खड़े हैं ये जो विपक्ष है ना ये आतंकवादियों के साथ खड़ा है मगर मानुआधिकार का जो असली मुद्दा है उसे इन्होंने सिरे से खारज कर दिया और उसकी मिसाल आज मैं आपको अपने कारिकरम में बतलाने वाला हूँ क्योंकि जब आप मानुआधिकार की बात करते हैं आमिजी तो उन मुद्दों का जवाब दें जो आज मैं अपने दर्शकों के सामने रखोंगा सबसे पहले मैं चाहूंगा कि आप सुनें अमिज शाह ने किस तरह से विपक्ष को संसद के अंदर अपने इस बयान के जरिये पटख़दी दिने की कोशिश की सुनियामिज जी क्या कह रहे हैं आप मुझे बताइए ना हम सब जानते हैं कि अगर एक आतंकवादी हमला होता है तो इस हमले में हमारी सहनुवूती हमेशा पीडित के साथ होती है अतंकवादी के साथ नहीं अमिजी मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि आप मुद्दे को भटका क्यों रहे हैं भारतिय जनता पार्टी के कारकाल में मानवादिकार को लेकर जो आप लोगोंने मजाग बना कर रख दिया है उससे आप मुझ क्यों फेर रहे हैं मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ ये वीडियो है भारतिय जनता पार्टी के समर्थक एक नेता सचन खटिक का वो नवरात्र के दौरान कुछ मुसल्मान जो वेजिटेरियन बिर्यानी बेच रहे है पहले तो ये इनका ठेला पलट चुका है अब ये इस तरह से और निकला है और और भी इसी तरह से ठेलों को पलट रहा है जबकि खुद पुलीस उससे कह रही है कि भाई ये लोग वेजिटेरियन बिर्यानी बेच रहे हैं इन्हें परिशान मत करो पुलीस वाला समझा रहा है सचिन खटिक को जो कि भाजपानेता संगीत सोम का समर्थक है देखिए क्या हालत है उत्तर प्रदेश में आदितनात सरकार के राम राजजी की देखिए विडियो कि ऐसा काम मत करो पुलीस खुद कह रही है कि हम कह रहे हैं कि वो वेजिटेरियन बिर्यानी बेच रहे है अमिजी मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ ऐसी धेरों मिसाले दिखाई दे रही है जहां मेहनत से कमाने वाले मुसलमानों को इस तरह से टारगेट किया जा रहा है आदितनात के उत्तर पदेश में और कई ऐसी जगाओं पर क्योंकि हुआ क्या है कि भारती जनता पार्टी के समर्थन से जो एक मेयर बने हैं उन्होंने कह दिया कि अब साउथ दिल्ली में कहीं पर भी नौन विज नहीं बेचा जाएगा अब ये जो मुद्दा है वो आग की तरह हर जगा पहल रहा है ये शक्स है प्रवेश साहिब सिंग जो कि भाजपा के सांसर दे उन्होंने तो ये तक कह दिया आइटम बेच भी रहा है तो क्या वो भारती कानून की निगाह में गुना है बताईए और मैं आपसे ये भी समझना चाहता हूँ कि क्या किसी भी सूरत में वो हिंदू धर्म का अपमान है मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि जो लोग नवरात्री के दौरान मुद्दा उठा रहे हैं इसका और उसके जरीए मुसल्मानों को टार्गेट कर रहे हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है उन लोगों का बानुधिकार कहा गया बात यहां नहीं रुकती है पिछले कुछ दिनों से हम लगातार देख रहे हैं हलाल के मुद्दे पर हिजाब के मुद्दे पर किस तरह से टार्गेट किया जा रहा है मुसल्मानों को अमेजी जब आप यूमिन राइट्स की बात करते हैं तो उनके यूमिन राइट्स की बात कीजे न मैं आपको एक ख़बर दिखाना चाहता हूँ एक डेकन हेरेट की ख़बर है करनाटक की खबर है जी हाँ करनाटक एक बार फिर करनाटक को बत से बत्तर किया जा रहा है इस खबर के मताबक विश्व हिंदू परिशद ने किसानों से कहा है कि तुम जो अपना उतपाद है अपना प्रोड्यूस है वो सिर्फ हिंदूों को बेचो हिंदू बिचौलियों के जरिये मुसल्मानों को मत बेचो सिर्फ हिंदूों को बेचो और वो भी हिंदू बिचौलियों के जरिये अब मैं समझना चाहता हूँ देश के ग्रे मंत्री से विश्व हिंदू परिशद जैसे पूरा संब्रक्षन मिला हुए भारती जंता पार्टी का मैं आपसे समझना चाहता हूँ अमिजी यहाँ पर विश्व हिंदू परिशद खुले आम इस तरह से बात कर रही है आप ये भी जानते हैं कि हिजाब के वि करनाटक में कोई बहुत अच्छा नहीं नतीजा ये है कि आज की तारीक में दुनिया में जो आईटी हब कहा जाता है करनाटक वहाँ पर किन मुद्दों की बात हो रही है हिजाब हलाल इनी तमाम मुद्दों की बात हो रही है मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ विश् जनता पार्टी इन मुद्दों पर खामोश हो जाती है इन मुद्दों पर आपकी सरकार क्यों कुछ नहीं कहती मैं समझना चाहता हूँ बताईए क्या आप विश्व हिंदु परशद के इस मांग का समर्थन करते है हिजाब का मुद्दा वो मुद्दा मुद्दा ही नहीं एक अरसे से माँ मुस्लिम ओरतें जो हिजाब पहन कर आया करती थी फिर आपने बेवजा उसे विवाद बना दिया बाकाइदा एक स्पॉंसर्ड अभियान चला एक सोची समझी साज़श के तहत हिजाब और बुर्का पहने लड़कियों को टार्गेट किया गया क्या मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या इस मुद्दे पर कभी आपने सोचा है बताई क्योंकि आपने तो बहुत शतुराई से आतंकवादी बनाम पीडित की तरफ बहस को ढखेल दिया मगर दूसरी तरफ जो असली मुद्दा है आपके राज में हिजाब, हलाल और इन तमाम मुद्दों पर जो विवाद हो रहा है उस पर आपको इटिपणी नहीं करेंगे मैं समझना चाहता हूँ आखिर क्यों और मेरा सवाल इस देश की जनता से मैं आपसे पूछना चाहता हूँ नवरात्री के तोरान कोई अपने घर में बैठकर मटन बिर्यानी खाए उससे हमारा धर्म कैसे आहत होगा बताइए वो अपने घर में खा रहा है उससे हम कैसे आहत हो जाएंगे तूसरे मैं आपसे समझना चाहता हूँ अगर कोई लड़की स्कूल जाए एक हिजाब पहनके एक हिज स्कार्फ पहनके उससे हिंदू धर्म कैसे आहत हो जाएगा मुझे बताइए इसके इलावा आप नॉन विजटेरिन खाते हैं ठीक है आपके धर्म में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है और मैं हिंदू धर्म की बात कर रहा हूँ ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है कि हमें नॉन विज हलाल खाना चाहिए जटका खाना चाहिए अगर आपको ऐसा नॉन विजटेरिन परोसा जाए जो की हलाल हो मैं आपसे समझना चाहता हूँ इससे क्या हिंदू धर्म आहत हो जाएगा मेरे इन सवालों का जवाब दीजे सोच समझ कर दीजे बौकला कर घुसा होकर मत दीजे मैं आपसे समझना चाहता हूँ क्या इन किसी भी सूरतों में हिंदू धर्म आहत हो रहा है हिंदू धर्म खत्रे में पढ़ रहा है आप लोग तो ऐसा बरताव कर रहे हैं जैसे एक जमाने में कुछ कटर मौलवी होते थे जो मुसल्मानों को बरगलाते थे और बार बार कहते थे कि इसलाम खत्रे में इसलाम खत्रे में और ये इसलाम खत्रे में है का नारा देकर उनसे तमाम अनावशनाब काम कर दिये जाते थे मैं ये जो नारा है कि हिंदू खत्रे में है या हिंदू धर्म खत्रे में है पिछले कुछ दिनों से लगातार सुन रहा हूँ अब ये नवरात्र के नाम पर ये जो मजाक हुआ है इस मुद्दे को प्रियंका चत्रुवेदी ने भी उठाया है अपने बयान के जरीए और उन्होंने जो है ये सवाल किया है Information Broadcasting Minister अनुराग ठाकुर से सुदर्शन नाम का एक News Channel है ये News Channel जो है वो पहुच जाता है हल्दी राम के एक दुकान में और कहता है कि ये जो mixture आप बेच रहे हैं इसमें उर्दू में क्यों लिखा हुआ है आप हमसे क्या चुपा रहे हैं अरे भाई उर्दू राष्ट्री भाषाओं में से एक है जो 22 राष्ट्री भाषाओं उनमें से एक उर्दू है और इन मुर्खों को पता होना चाहिए कि वो उर्दू में नहीं लिखा हुआ था वो अर्बी में लिखा हुआ था क्यों क्योंकि हल्दी राम मिडल इस्ट और अर्बी देशों में भी अपना सामान बेचता है वो चाहता है कि जो अरब देशों में लोग रहते हैं जो सिर्फ अर्बी पढ़ते हैं वो भी इसे पढ़ें और इसे खरीदें सिर्फ बिजनस सोच है इसके पीछे मगर एक चैनल इस तरह का नाटक इस तरह की नफरत खिलता है और मैं आप से समझना चाहता हूं हमिज्जी कि इन नफरतियों के बारे में आपका क्या कहना है इन नफरतियों पर आप कारवाई क्यों नहीं करते हैं खेर नफरत की क्या बात करना जैसे अभी-अभी मैंने सूशना और प्रसारण मंत्री की बात की, माननी अनुराक ठाकुर, ये वो आदमी है जिसने दिल्ली चुनावों से पहले, खुले आम मंच पर खड़े होकर देश के गद्दारों को गोली मारो वाले नारे लगाए थे, उसके बात क्या हुआ था, ये भड़काओ बयान देते हैं, और खुद आपने कहा था, अमिज जी, याद है, कि बाबर पुर में बटन दबाओ, शाहीन बाग को करंट लगेगा, तो आपकी पुलिटिकल पार्टी में तो इन नफरतियों को इनाम मिलता है, मुझे ताज्यूब नहीं होगा, इस कारकर्ण की शुरुआत में, जिस सचिन खटिक की मैंने बाद की, मुझे ताज्यूब नहीं है, कि किसी बाइलेक्शन में उन्हें आप विधायक की तौर पर पेश कर देंगे जन्ता के सामने, मुझे बिलकुल ताज्यूब नहीं है, क्योंकि ये वो भारती जन्ता पार्टी है, जह इन नफरतियों को पुरसकार मिलता है, मैंने आपको डेरों मिसाल दे दी है, इन फाक्ट वो जो कपिल गुर्जर है, उसे तो भाचपा शामिल कर रही थी, इंस्पेक्टर सुबोत कुमार सिंग के हत्यारों को बुलंद शहर में भारती जन्ता पार्टी सम्मानित कर रही थ भूल गए आप शिकर अगरवाल को, तो मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि जब आप आतंकवादियों और पीड़तों के यूमन राइट्स की बात करते हैं ना, जब उस बहस में आप विपक्ष को उल जाते हैं, तो आप मुद्दे को भटका रहे हैं, आप असली यूमन रा लगातार पेश कर रहा हूँ, क्योंकि हो क्या रहा है कि भारती जनता पार्टी को लग रहा है कि ये तमाम मुद्दे उठाकर हमें चुनावी फाइदा मिल रहा है, समाज को बार-बार बाटो, उसे दोफाड करो, मैं यही तो समझना चाहता हूँ क्या वज़ा है, क्या आप एक हद तक नफरत में जला सकते हैं, बाद में क्या होगा आप जानते हैं ना, आप ये मत सोचिए कि आप 20 प्रतिशत को नफरत की आग में जलाओगे, तो बाकी 80 प्रतिशत उससे अच्छूते रहेंगे, ऐसा नहीं होता है, जब आप समाज के एक हिस्से में अस्थिर किस जातिके हैं, आप दो अलग-अलग धर्मों के हो सकते हैं, मगर आप फिर भी किसी ना किसी कड़ी से जुड़े होते हैं, तो जब आमेज जी आप यूमिन राइट्स की बात करते हैं तो मुझे बताइए, कि हिजाब के नाम पर, हलाल के नाम पर, नौन वेज के नाम पर आप या आपकी पुलिटिकल पार्टी किस तरह का गंदा खेल खेल रही है, आपकी पुलिटिकल पार्टी जिन संस्थाओं को समर्थन देती है, वो किस तरह का गंदा खेल खेल रहे हैं, आपको इन तमाम सवालों का जवाब देना होगा, क्योंकि मेरे इस मंच पर ये सवा कल हमेशा पूछे जाते रहेंगे नमस्कार